हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube channel Mobile Par School में। दोस्तों आज के इस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे कक्षा दस गणित के अंतर्गत यानी Class 10th मैथमेटिक्स के आपके पंद्रह काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट objective question की। तो देखिए यहाँ पर आपका objective question जो है वह आपके इस बार बोर्ड एग्जाम में बीस नंबर के लिए आना है। तो ऐसे में आपको प्रत्येक सब्जेक्ट से जो है objective question की तैयारी करना काफी अनिवार्य है। जैसे कि आप लोग पचास नंबर की तैयारी देखिए करते हैं, ठीक है, उसको आप बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से कर रहे हैं, लेकिन objective question में आपको प्रॉब्लम हो रही है। आपका यही कमेंट आ रहा है कि भैया objective question की तैयारी कैसे करें, हमें objective question तैयार नहीं हो रहे हैं और कैसे करना है। खासकर यहां पर बात करें जैसे मैथ की और साइंस की, तो इन दो सब्जेक्टों में मतलब काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। अन्य सब्जेक्टों में तो ये होता है कि आप लोग मतलब किसी तरह से रट लेते हैं या मतलब कई सारे तरीके से आप लोग कर लेते हैं, ठीक है, तो वहां पर आपको तो मान लीजिए हो जाएगा। लेकिन यहां पर बात करें गणित की, तो गणित यार आपका जो है एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप जो है क्वेश्चन को रट नहीं सकते। काफी सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको आप देखिए याद तो कर नहीं सकते, तो ऐसे में इनका कुछ मतलब सॉल्व करने का तरीका भी होता है। तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा वे जो है पंद्रह objective question जो कि आपकी पूरे बुक से होने वाले हैं, यानी कि जो चैप्टर वाइज आपका नंबर वन से चैप्टर वन से लेकर आपका लास्ट तक सभी से जो है हमने लिए हैं यह पंद्रह objective question. तो आपको बिल्कुल जो है इनको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। एक एक क्वेश्चन का मैं आपको आंसर देने वाला हूं बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर नया तो यार सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए देखते हैं यहाँ पर नंबर वन क्वेश्चन। तो पहला प्रश्न कह रहा है कि अपरिमेय संख्या है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए एक बात ये ध्यान दीजिएगा, कई सारे बच्चे जो है मतलब यूपी बोर्ड की तो बात करें तो आपका तो है ही, लेकिन अदर स्टेट बोर्ड से हैं आप लोग, तो ये सोचते हैं कि मतलब कि हमारे लिए भी है। तो देखिए जो एनसीईआरटी पैटर्न है वह लगभग हर एक बोर्ड के लिए मान्य है, तो आप लोग जो है स्टडी कर सकते हैं चाहे आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हों, ठीक है, यूपी बोर्ड के लिए तो है ही। चलिए देखते हैं अपरिमेय संख्या है, ठीक है, यहां पर चार विकल्प दिए गए, इनमें से दोस्तों जो आपका अपरिमेय संख्या होता है वह क्या होता है। देखिए दोस्तों आपको परिमेय और अपरिमेय संख्या के बारे में जानकारी होनी चाहिए। इसके लिए करना क्या है, आपको सबसे पहले आपको इनकी परिभाषाएं पढ़नी पड़ेंगी। परिभाषाएं क्या होती हैं और इनके कुछ एग्जाम्पल आप लोग समझेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग चलिए इनके जो क्वेश्चन के विकल्प पर देखते हैं, विकल्प कैसे दिए गए हैं। नंबर वन है आपका बाईस बटा सात, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है पाई, तीसरा आपका है जीरो पॉइंट सिक्स नाइन, अगला आपका पांच अपान रूट सोलह। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो आपका अपरिमेय संख्या होता है वह आपका पाई होता है। यानी दोस्तों देखिए आप लोग यह भी सोच रहे होंगे कि पाई और जो आपका बाईस बटा सात है, यानी कि पाई का मान भी बाईस बटा सात होता है और एक पाई का मान आपका क्या होता है तीन दशमलव एक चार होता है। तो अगर ऑप्शन इस प्रकार से दिया रहेगा तो आपको मतलब क्वेश्चन क्या कर रहा है, भ्रमित कर रहा है। तो आपको ध्यान देना है जो अपरिमेय संख्या होगी आपका, अगर पाई ऑप्शन दिया है, ठीक है, पाई, तो आपको मतलब पाई ही करेक्ट कर देना है, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर आपका नंबर सेकंड जो आपका दूसरा विकल्प होगा पाई, वह आपका इसमें राइट हो जाएगा, यानी कि अपरिमेय संख्या आपकी क्या है, पाई है। इस प्रकार से आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका दूसरा, कह रहा है कि यदि ए अपान Three minus b upon four equal to क्या है, वन है। तो इसमें आपका ए बराबर छह है तो बी का मान ज्ञात कीजिए। काफी सिंपल है यार, आप लोग इसको जो है बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। कैसे देखिए, यहाँ पर आपका क्या दिया गया है, दिया गया है ए अपान थ्री। इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने पड़ेगा, इनको आप रटेंगे नहीं, ना ही इनकी कोई ट्रिक है, ठीक है। तो यहाँ पर एक बटा तीन है माइनस बी, बी बटा कहते हैं चार है, मतलब कि यहाँ पर चार है। इसके बाद एक है और यहाँ पर आपका जो है मतलब इसको आपको देखना है कि ए का जो वैल्यू है वह कितना है, ठीक है। तो यहाँ पर ए का वैल्यू कितना है, तो ये आपका छह है, तो छह बटा तीन मतलब कि ए की जगह पर हमें छह रख देना है और ये तीन आपका बटे में है, माइनस आपका बी बटा चार इक्वल टू एक, ठीक है। और यहाँ पर देखिए तीन से आप लोग छह को कैंसिल कराएंगे तो ये पूरी वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। अब दो आपका ये हो गया, तो इसको आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपका दो और ये आपका माइनस बी बटा चार इक्वल टू एक है। अब आप क्या करेंगे, बी बटा चार को इधर रहने दीजिए और यहाँ पर आपको देखिए इधर यहाँ पर कर देते हैं थोड़ा सा, तो ये आपका देखिए कितना होगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस बी बटा चार इक्वल टू वन आपका इधर था और जो आपका दो यहाँ पर था तो ये आपका माइनस में इधर चला जाएगा, तो ये आपका हुआ। इसके बाद देखिए यहाँ पर बी और यहाँ पर कितना है, चार है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर इसको जब घटाएंगे तो कितना वैल्यू बचेगा, माइनस का वन बचेगा, तो माइनस का वन है और ये जो बटे का चार है आपका इसके गुणे में जाएगा, तो इधर का माइनस और यहाँ पर देखिए minus b equal to minus चार हो जाएगा, तो माइनस से माइनस कैंसिल, यानी कि बी की वैल्यू हमारी चार आ गई। तो मतलब यहाँ पर आपका चार ऑप्शन कौन सा है, तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन यानी कि आपका चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस टाइप से कुछ क्वेश्चन को आपको जो है बोर्ड एग्जाम में सॉल्व भी करना पड़ेगा अपने से। इसके बाद यहाँ पर नंबर थ्री क्वेश्चन कह रहा है कि द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस एक बराबर जीरो के मूल हैं। देखिए यहां पर आपको बताना है कि जो आपका यह द्विघात यानी कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है जो कि आपका two x square minus four x plus one है, इक्वल टू क्या है, जीरो है। तो इसका जो मतलब कि आपका द्विघात समीकरण का जो मूल होगा वह कैसा होगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन है आपका वास्तविक होगा, नंबर दो है आपका भिन्न होगा, इसके बाद आपका वास्तविक और बराबर होंगे या आपका वास्तविक और भिन्न होंगे। तो यहां पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह आपका होगा वास्तविक और भिन्न। मतलब जो द्विघात समीकरण दिया गया इसके जो मूल होंगे वह कौन से होंगे, वास्तविक भी होंगे और भिन्न भी होंगे। तो यहां पर आपका चौथा जो विकल्प होगा वह इसमें राइट हो जाएगा। इसके बाद नंबर फोर है आपका, कह रहा है कि समरूप सभी वर्ग जो है होते हैं, समरूप होते हैं, सर्वांगसम होते हैं या ए व बी दोनों होते हैं, मतलब कि समरूप और सर्वांगसम दोनों होते हैं। या आपका चौथा है कि वास्तविक। तो देखिए यहाँ पर यार वास्तविक का, वास्तविक का तो कोई मतलब यहाँ पर सवाल ही नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका वर्ग होता है वह क्या होता है, समरूप होते हैं। क्योंकि देखिए अगर हम बात करें कोई मान लीजिए सर्किल है, अगर मतलब कि कोई वृत्त है, ठीक है, मान लीजिए क्या है कोई वृत्त है, अब इसमें मान लीजिए हमारे इस वृत्त की जो त्रिज्या है वह तीन सेंटीमीटर है, दूसरा इसी प्रकार से कोई वृत्त है उसकी त्रिज्या आपकी पांच सेंटीमीटर है, तीसरा आपका कोई वृत्त है उसमें उसकी त्रिज्या जो है आठ सेंटीमीटर या दस सेंटीमीटर, कुछ भी मतलब कि यहाँ पर जो त्रिज्या है, रेडियस है, वह बढ़ता जाएगा और व्यास भी वृत्त का बढ़ता जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, वृत्त का जो आकार है क्या होता है, एक ही आकार के होंगे, ठीक है, सर्किल है तो सर्किल ही रहेगा, वह आपका वर्ग तो बनेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका वृत्त का आकार बढ़ सकता है लेकिन जो उसका मतलब कि आकृति है वो आपकी उसी प्रकार से रहती है, मतलब कि आपका गोला टाइप ही गोला ही रहेगा। तो यहां पर आपका जो समरूप ऑप्शन होगा वह इसमें क्या होगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर वृत्त, सभी वृत्त क्या होते हैं, समरूप होते हैं।
इसके बाद यहाँ पर देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन के बीच एक परिमेय संख्या होती है, या कौन सी होगी इनमें से। तो अभी हमने क्या देखा था, मैंने बताया कि आपको परिमेय और अपरिमेय संख्या से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप में। तो यानी कि आपको पर, इन्हें जो है पढ़ लेना अच्छे तरीके से। तो इसमें आपका अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन के बीच जो परिमेय संख्या होगी वह कौन सी होगी, यहाँ पर आपका पहला है छह बटा दो, दूसरा है तीन बटा चार, तीसरा आपका तीन बटा दो और चौथा है चार बटा पाँच। तो देखिए इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वह आपका होगा नंबर थ्री ऑप्शन, यानी कि आपका यहाँ पर तीन बटा दो जो होता है वह अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन के बीच एक परिमेय संख्या होगी, यानी इसका जो आपका करेक्ट आंसर होगा वह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, इस प्रकार से इसका राइट हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भुजा ए वाले, कोई मान लीजिए भुजा है उसका जो समबाहु त्रिभुज है उसकी ऊंचाई क्या होगी। देखिए दोस्तों यहां पर मैं आपको बता देता हूं थोड़ा सा कैसे। मान लीजिए कोई सम, यहाँ पर किसकी बात करेंगे, समबाहु त्रिभुज की। समबाहु त्रिभुज क्या होता है, जिसकी तीनों भुजा क्या होती हैं, बराबर होती है। जैसे यहाँ पर हम बात करें, इसमें आपका यह एक समबाहु त्रिभुज होगा जिसमें यहाँ पर आपका प्रत्येक कोण जो है कितना डिग्री का होता है, यहाँ पर देखिए पूरा होता है 180 डिग्री, ठीक है। तो इसमें आपका 60 60 डिग्री का एक कोण हो जाता है, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर ये क्या होता है, 60 60 के हो जाएंगे। मतलब यहाँ पर समबाहु त्रिभुज है तो इसमें आपकी एक भुजा अगर ए है, ठीक है, दूसरी भी ए और तीसरी भी, यही तो कह रहा ना कि यहाँ पर जो भुजा है वो क्या है, ए है, मतलब समबाहु है, तीनों भुजाएं बराबर होंगी, अर्थात यहाँ पर समबाहु त्रिभुज यही कहता है। तो इसकी जो ऊंचाई होगी वह क्या होगी, मतलब यहाँ पर ये आपका इस पॉइंट से लेकर यहाँ तक की दूरी निकालनी है। अगर आप इसको नाम दे ए दे दीजिए और यहाँ पर बी और इसको सी, ठीक है, तो यहाँ पर ए बी सी हो गया। तो यहाँ पर इस पॉइंट को आप लोग ओ दे दीजिए, यहाँ पर मध्य पॉइंट को, तो यहाँ से आपको ओ बी की दूरी निकालनी है। तो इसको आप कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर सिंपल से आप देखें तो इधर आपका नाइंटी डिग्री बन रहा है, तो यहाँ पर ये लंब हो गया, मतलब कि लंब निकालना है, और आपके पास आधार दिया गया है और आपके पास कर्ण दिया गया है, तो आप पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो यहाँ पर आपका लंब बराबर जो फार्मूला होता है उसी से आप उसको निकालेंगे, लंब स्क्वायर इक्वल टू कर्ण स्क्वायर और माइनस का आपका आधार स्क्वायर। तो मतलब इससे आपको जो है निकालने में काफी आसानी हो जाएगी, बाकी आप लोग यहां से निकाल सकते हैं। तो यहां पर देखिए इसका जो आपका करेक्ट आंसर होगा वह आपका हो जाएगा A root three by two, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, A root three by two हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, यहाँ पर सात छह क्वेश्चन हो। देखिए सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बिंदु, ठीक है, यहां पर दो पॉइंट दिए गए हैं, बिंदु माइनस तीन कामा चार की यक्स अक्ष से दूरी है। यहां पर आपको यक्स अक्ष से दूरी निकालनी है। इसी प्रकार से क्वेश्चन आपका होता है एक वाई अक्ष से दूरी निकालने के लिए, तो इसमें हमें क्या निकालना है, यक्स अक्ष से। यहां पर चार ऑप्शन है, नंबर वन है आपका थ्री, नंबर टू है आपका माइनस थ्री और नंबर फोर है फोर और नंबर यहाँ पर नंबर थ्री आपका फोर और नंबर फोर पर आपका है पांच। देखिए जो आपका यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका जो है फार्मूला होता है तो उसी फार्मूले से आपको लगाना। देखिए यहाँ पर आपको इसके जो है सूत्र भी याद करने पड़ेंगे, तभी जो है आप मैथ में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी देखिए आपको वहां पर सॉल्व करके ही करना पड़ेगा, तो इसलिए ध्यान दीजिएगा। तो इसका आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका क्या होगा, तो यहाँ पर आपका चार होगा, क्या होगा, चार। इस प्रकार से यहाँ पर इसका चार जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं यहाँ पर अगला आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि ये बिंदु P, यहाँ पर दो पॉइंट है, यक्स और कामा वाई, ठीक है, दो पॉइंट है कि मूल बिंदु से O, ठीक है, मूल बिंदु जो आपका O है इससे दूरी क्या होगी। तो यहाँ पर इसका दूरी का फार्मूला निकालना, जो मूल बिंदु से दूरी का फार्मूला होता है, तो यहाँ पर आपका पहला है P O equal to root x, दूसरा आपका O P equal to Y, तीसरा आपका है जीरो और अगला आपका O P equal to root x square minus y square. तो यही आपका फार्मूला होता है, आप सभी जानते हैं मूल बिंदु से जब आपका वहां पर एक्स और वाई दो पॉइंट होते हैं तो उसमें दूरी का फार्मूला यही होता है। मतलब यहां पर आपका जो चौथा ऑप्शन होगा वह क्या होगा, इसमें राइट हो जाएगा, O P equal to root x square plus y square हमारा बिल्कुल सही होगा इसमें। इसके बाद है यदि tan, ठीक है, यदि tan 46 डिग्री यानी कि 46 degree plus A equal to cot 30 हो तो यहाँ पर कोण ए का मान निकालिए, यानी कि आपको एंगल निकालना है जिसमें आपका ए जो है ये कोण है, इसमें आपको यहाँ पर निकालना है इसकी वैल्यू। कैसे निकालेंगे तो tan 90 माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा के होता है, आप सभी जानते हैं, तो उसी फार्मूले का यूज करके एक तरफ की प्रॉपर्टी को चेंज कर लेंगे तो ये हमारा चेंज हो जाएगा, tan tan कैंसिल हो जाएगा और वहां से आप लोग ए की वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर ए का जो मान आएगा वह कितना आएगा, तो चौदह डिग्री आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब पहला आपका ऑप्शन है चौदह डिग्री, ये आपका राइट हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन जो आपका चवालीस हो गया, पैंतालीस, नब्बे, ये सब नहीं होंगे, यानी चौदह डिग्री आपका कोण ए का मान हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग इसको कर सकते हैं। इसके बाद देखते हैं दसवां प्रश्न कह रहा है कि यदि three cot A equal to four है, ठीक है, यानी कि तीन कॉट ए बराबर चार है तो सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। अब इसमें देखिए कैसे करना है, काफी ज्यादा आसान क्वेश्चन है। कह रहा है कि तीन कॉट ए बराबर चार है तो मतलब कि यहाँ पर तीन कॉट ए इक्वल ये ओ है, ठीक है, कॉट ए इक्वल टू कितना है, चार है। तो आप क्या करेंगे, कॉट ए इक्वल टू लिख सकते हैं चार बटा तीन, और कॉट ए का फार्मूला क्या होता है, आधार बटे लंब होता है, मतलब आधार हमारा चार निकल आया और लंब हमारा तीन हो गया, ठीक है। अब दो हमारी भुजाएं निकल आई त्रिभुज में, समकोण त्रिभुज में, तो यहाँ पर आधार हमारे पास है और लंब है, हमें चाहिए क्या, कर्ण चाहिए, तो कर्ण हम लोग निकालेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, और उसके बाद जो सेक का फार्मूला होता है उसको रख के और ये तीनों वैल्यू हमारे पास रहेंगे तो हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो वैल्यू है वह निकल आएगा, मतलब इसका जो आपका राइट आंसर होगा वह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड, जो कि यहाँ पर पांच बटा चार है, यानी कि जो कर्ण है आपका वह पांच आएगा और आपका आधार यहाँ पर पहले से दिया गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग इसको जो है निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आधार यानी कि कर्ण बटे आधार होता है सेक का फार्मूला, कर्ण बटे आधार, कर्ण हमारा पांच है और आधार आपका चार है, तो पांच बटा चार आपका सेक ए का मान हो गया। अब देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन कर रहा है कि यदि टू साइन ए, ठीक है, two sine A equal to यहाँ पर मतलब कि साइन टू ए के हो तो यहाँ पर ए का मान क्या होगा, मतलब यहाँ पर आपको दोनों को इक्वल दिखाना। तो देखिए इसमें अगर आप लोग ए की जगह पर कोई भी वैल्यू रखते हैं पैंतालीस, तीस, साठ, तो ये दोनों वैल्यू बराबर नहीं होंगी, और अगर वहीं पर आप जीरो रख देंगे तो इधर का भी मान जीरो और इधर का भी मान जीरो, मतलब कि दोनों इक्वल हो जाएंगे। ऐसे में आप कह सकते हैं कि जो आपका ए का मान होगा वह आपका जीरो डिग्री होगा। तो इसलिए यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ए का मान कितना होगा, जीरो डिग्री। इसके बाद अगला क्वेश्चन है भुजा ए वाले समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई होती है, तो ये आपका मैंने बताया ही यहाँ पर होता है, ये डबल हो गया तो A root three by two होता है। इसके बाद यहाँ पर तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी वृत्त के केंद्र पर बने कोण थीटा को वाले त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल होता है, तो त्रिज्य खंड का जो क्षेत्रफल होता है इसका फार्मूला क्या होता है, तो यहाँ पर पहला थीटा बटे एक सौ अस्सी गुणे पाई आर स्क्वायर, दूसरा एक सौ अस्सी गुणे पाई आर स्क्वायर, इसके बाद है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर क्यूब और चौथा है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर जो आपका मतलब ये जो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल होता है वृत्त के केंद्र के लिए, तो यहाँ पर क्या होता है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर होता है, यानी कि यहाँ पर आपका चौथा जो विकल्प होगा वो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पर तेरह क्वेश्चन हुए। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पर यदि वृत्त की जो त्रिज्या आर है, आर त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है। तो यहाँ पर आपको वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है उसका फार्मूला निकालना है। पहला आपका है पाई आर स्क्वायर, दूसरा है टू पाई आर स्क्वायर और तीसरा है फोर पाई आर स्क्वायर और चौथा है थ्री पाई आर स्क्वायर. तो देखिए जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है इसका फार्मूला आप सभी जानते हैं, ये होता है आपका पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो पाई आर स्क्वायर हमारा क्या होगा, वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र होता है। तो इसको याद कर लीजिएगा, इसका उपयोग आपका अभी जो है क्वेश्चन को सॉल्व करने में भी आएगा, क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन भी बोर्ड एग्जाम में काफी ज्यादा आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर. देखिए इस चैप्टर से आपको जो क्षेत्रमिति और मेंसुरेशन चैप्टर है, इससे आपको जितने भी फार्मूले हैं, जितने भी आपके सूत्र हैं, सभी को याद करना, चाहे आपका शंकु का हो, छिन्नक का हो, या आपका यहाँ पर बेलन का आयतन हो, बेलन का वक्र पृष्ठ हो, चाहे वृत्त का हो, वृत्त की परिधि हो या क्षेत्रफल हो, मतलब जितने भी फार्मूले हैं इसमें सभी को आपको निकालना आना चाहिए और मतलब याद भी होना चाहिए, तभी जो इनमें बेहतर आप कर पाएंगे। इस प्रकार से आपका चौदह क्वेश्चन हो गए यहाँ से। नेक्स्ट देखते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी शंकु का आयतन होता है, शंकु का आयतन का फॉर्मूला हमें यहाँ पर बताना है कि क्या होता है। नंबर वन है आपका पाई आर स्क्वायर एच, दूसरा है टू पाई आर एच, ठीक है, और नंबर थ्री आपका पाई आर और ब्रैकेट में R L plus R, L क्या है आपका यहाँ पर, यह ऊंचाई होती है। अब देखिए इसमें आपका चौथा एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच. तो देखिए जो शंकु होता है, ठीक है, शंकु किस प्रकार का होता है, किस आकृति का होता है, तो शंकु आपका इस टाइप से कुछ होता है, ठीक है, यहाँ पर ये इस टाइप से शंकु होता है, ठीक है। तो यहाँ पर शंकु का जो आयतन होता है, आयतन यानी वॉल्यूम निकालना है, तो अगर हमें आयतन का फार्मूला चाहिए तो हमारा हो जाता है वन बाई थ्री और ये पाई आर स्क्वायर एच, यानी एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच जो होता है वह क्या होता है, शंकु का आयतन होता है। तो यहाँ पर आप लोग वक्र पृष्ठ का भी तैयार कर लीजिएगा, बाकी इसमें इस चैप्टर से सभी फार्मूले आपको तैयार करना ही करना है। तो यह पंद्रह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और चैनल पर ना तो सब्सक्राइब भी कर लेना, आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो मिलने वाले हैं। तो चलिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।